Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग अपने environment and sustainable development chapter को आगे बढ़ाएंगे। आज जो उसमें हम टॉपिक करेंगे ना, उसका नाम है guys challenges to India's environment, यानी कि इंडिया के एनवायरनमेंट के सामने क्या-क्या चैलेंजेस हैं। और ये सारे चैलेंजेस जो है ना वो ह्यूमन यानी कि मैन मेड है, हम ही लोग हैं जो एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाने में लगे हैं, जो कि मैं चैप्टर के शुरुआत से ही बात कह रही हूँ। सो गाइस स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey, उस पर पूछ सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं हम अपने चैप्टर को, जिसमें गाइस इंडिया के एनवायरनमेंट के सामने क्या-क्या चैलेंजेस है। तो सबसे पहला जो चैलेंज है वो है लैंड डिग्रेडेशन का, यानी कि हमारे यहाँ की जो ज़मीन है वो डिग्रेड हो रही है, यानी कि उसकी जो क्वालिटी है वो डाउन जाती जा रही है। लैंड डिग्रेडेशन में गाइस हमारे लैंड भी आ जाता है, यानी कि ज़मीन, मिट्टी, पानी सब, तो वो किस तरीके से उसकी क्वालिटी खराब होती जा रही है, खत्म होती जा रही है, उसके न्यूट्रिशन, जैसे हम कहते हैं ना ज़मीन का उपजाऊपन खत्म हो जाना, that is the land degradation. और ये सारा ह्यूमन की वजह से हो रहा है, यानी कि हम ही लोगों की वजह से हो रहा है। अब इसकी सबसे पहले डेफिनेशन समझते हैं। Decline in the overall quality of soil, soil बोले तो मिट्टी, वाटर एंड वेजिटेशन कंडीशन, जो भी हम, हम देखो आज के टाइम में अगर आप देखोगे सब्जियों की जो न्यूट्रिशन पावर है वो खत्म होती जा रही है, इतने प्रॉपर जो पहले ताजी सब्जियां जिस तरीके से होती थी वो खत्म होती जा रही है, तो वो सब किसकी वजह से है? लैंड डिग्रेडेशन की वजह से, caused by the human activity. हम ही लोग हैं इसके जिम्मेदार, तो उसे लैंड डिग्रेडेशन हम ही लोगों की वजह से हो रहा है कि हम अपने पशुओं को ज़्यादा चरा, चराते हैं ज़मीनें, ओवर ग्रेजिंग जिसे कहते हैं। क्रॉप रोटेशन हम प्रॉपर नहीं करते, उसकी वजह से लैंड डिग्रेड होता है। ज़मीन का पानी एक्सेस यूज़ कर लेते हैं, उसकी वजह से लैंड डिग्रेड होता है। तो देर आर मेनी रीजंस जो कि हमारे से ही दिए हुए हैं एनवायरनमेंट को, हमने ही अपनी ज़मीनों को खुद ही ख़राब कर रखा है, ठीक है। तो वो एक बहुत बड़ी समस्या है इंडिया के एनवायरनमेंट के सामने। सेकंड है गाइस डिफॉरेस्टेशन, ये तो आप सब जानते हो गाइस, इसे डिग्रेडेशन ऑफ फॉरेस्ट भी कहते हैं, यानी कि हम अपने जो पेड़ पौधे हैं, जंगल हैं, उन्हें ख़त्म करते जा रहे हैं, पेड़ों को काटते जा रहे हैं, उसे डिफॉरेस्टेशन कहते हैं। और आप सबको पता है कि ये हम ही लोग हैं जो ये काम कर रहे हैं अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, चाहे पता नहीं क्यों इतना नॉइस पॉल्यूशन करते हैं लोग, चाहे हम लोग, अ, उस ज़मीन को यूज़ करें या फिर मतलब ज़मीन को यूज़ इन द सेंस हम उस पर घर बनाएं, बिल्डिंग्स बनाएं, मॉल खोल दें, या फिर हम उस लकड़ी से सामान बनाएं, लेकिन हम ही हैं जो अपने इधर के फॉरेस्ट को ख़त्म करते जा रहे हैं। So is the permanent destruction of indigenous forest and woodlands.
और गाइज आपको पता है कि हम ये जो फॉरेस्ट एंड वुडलैंड्स को जो ख़त्म कर रहे हैं उससे हमें कितना हम ही को नुकसान होने वाला है। ऑक्सीजन की मात्रा कितनी कम होती जा रही है, फ्रेश एयर कम होती जा रही है, पॉल्यूशन बढ़ता जा रहा है, तो कहीं ना कहीं हम इसको भुगत भी रहे हैं एक परिणाम के रूप में। अच्छा, जितने फॉरेस्ट ख़त्म होते जाएंगे उतनी ज़्यादा फ्लड आने के चांसेस रहते हैं, उतनी ज़्यादा बाढ़ आती है, और इसकी वजह से हमारे और अदर मेनी रीजंस जो अभी पढ़ाने वाली हूँ वो होते हैं, जिसे कहते हैं सॉइल इरोजन। सॉइल इरोजन किसे कहते हैं गाइस? जब हमारे मिट्टी की जो सरफेस सॉइल होती है वो हट जाती है, और हटती किस वजह से? जैसे कि एक्सेस रेन हो जाए, एक्सेस फ्लड आ जाए, बहुत बारिश हुई हट जाएगी वो लेयर, एक्सेस फ्लड आ जाए वो भी हट जाएगा, उससे भी हमारी जो ज़मीन है वो ख़राब होती है, ठीक है। और इसका, इसमें डिफॉरेस्टेशन का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि हम लोग पेड़ पौधे हटाते जा रहे हैं, उसकी वजह से भी सॉइल इरोजन होता है। तो हमारे एक काम करने से बहुत नुकसान होता है हमारी ज़मीन को, हमारे एनवायरनमेंट को। तो सॉइल इरोजन क्या होता है? Take place when the surface soil, surface soil जो होती है ऊपर की परत is washed away through the excess rain and flood, ठीक है। अब एक्सेस रेन एंड फ्लड पे तो चलो हमारा रोल नहीं है, ठीक है, बारिश वगैरह पे, लेकिन जो हम फॉरेस्ट कट करते हैं उसकी वजह से जो बाढ़ वगैरह आती है, तो मेन रीजन सॉइल इरोजन का डिफॉरेस्टेशन है, ठीक है। तो हम लोग अपनी ज़मीन को भी नुकसान उतना ही ज़्यादा पहुंचाते जा रहे हैं, जिससे उसका जो उपजाऊपन है, क्वालिटी है, वो ख़त्म होती जा रही है गाइस। और ये सॉइल इरोजन इतनी ज़्यादा मात्रा में हो रहा है कि उसको दोबारा से अगर एनवायरनमेंट ठीक करना चाहता है तो वो भी ठीक नहीं कर पा रहा, क्योंकि हम इतना ज़्यादा अपनी ज़मीनों को यूज़ कर रहे हैं, ओवर यूज्ड कर लेते हैं हम लोग। उसके बाद है गाइस बायोडाइवर्सिटी लॉस। सबसे पहले तो बायोडाइवर्सिटी का मतलब बताती हूँ। Is defined as the variability among living organism from, मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म आपको जितने भी पृथ्वी पर, पानी पे, पानी में, ज़मीन पर जो लिविंग चीज़ें नज़र आती हैं वो बायोडाइवर्सिटी का पार्ट है। मछलियाँ, जल जंतु, ये सारे बायोडाइवर्सिटी का पार्ट है और इसका लॉस हो रहा है। कैसे लॉस हो रहा है? अब आप, आप खुद एक चीज़ नोटिस करी होगी कि दिल्ली में स्पेसिफिकली जो बर्ड्स ब्राउन कलर की होती थी आफ्टर थ्री जी टू जी, वो बर्ड्स आनी मतलब ख़त्म हो गई है यहाँ पे। मे बी कहीं पर लाइक गांव वगैरह में मिल जाए, बट दिल्ली में नहीं है, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे यहाँ से पशु जीव जंतु गायब होते जा रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया था जो सफ़ेद भालू होते हैं, पोलर बियर जिसे कहते हैं, जो पहाड़ों पर बर्फ़ में पाए जाते हैं, वो ख़त्म हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हम अपने यहाँ के जीव जंतु पेड़ पौधों को ख़त्म करते जा रहे हैं। आपने बहुत लोगों से बात सुनी थी कि हमारे समय में ये चीज़ होती थी, अब बट आज नहीं है।
तो that is the biodiversity loss, क्योंकि समय के साथ और जो टेक्नोलॉजिकल चेंज आ रहे तो हमारे एनवायरनमेंट को, उसमें रहने वाले जीव जंतुओं को वो बहुत नुकसान पहुंचा रहे हैं। So that is called biodiversity loss. तो ये भी हमारे एनवायरनमेंट के सामने एक चैलेंज है कि इसको कैसे हम लोग भरपाई कर सकते हैं। तो दिल्ली में बायोडाइवर्सिटी पार्क भी है जहाँ पे मेनली बहुत सारी चीज़ों पर रिसर्च करी जाती है, पेड़ पौधों पर, जीव जंतुओं पर रिसर्च करी जाती है। तो उसे इम्प्रूव करने के तरीके अपनाए जा रहे हैं, बट जो नुकसान है वो उससे कई लाख गुना ज़्यादा है। इसके बाद बात करेंगे गाइज एयर पॉल्यूशन की। आप सबको पता है एयर पॉल्यूशन किसे कहते हैं, यानी कि हमारी जो एयर में जो डस्ट आ जाती है, जो आ, मतलब आप कह सकते हो जो डिफरेंट डिफरेंट गैसेस हैं जिनसे हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचता है, उसे एयर पॉल्यूशन कहते हैं। ठीक है, दिल्ली में सबसे ज़्यादा एयर पॉल्यूशन रहता है क्योंकि यहाँ पर वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा जो कार है इतने एरिया में दिल्ली है जहाँ पे सबसे ज़्यादा कार्स, व्हीकल्स है और जो सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन करते हैं, तो जिसकी वजह से एयर पॉल्यूशन दिल्ली में सबसे हाई रहता है। इवन आप इंडिया से कंपेयर करो या किसी और जगह से, दिल्ली सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड जगहों में से आती है और एयर पॉल्यूशन दिल्ली का बहुत ख़राब है। लेकिन आपको पता है एयर पॉल्यूशन से फ़ायदे होते हैं? नहीं, एयर पॉल्यूशन से हमारे ही शरीर को नहीं बल्कि हर एक चीज़ को नुकसान पहुंचता है, चाहे वो जीव जंतु हो, किसी को भी हो, नुकसान पहुंचता है। इसको ठीक करने के लिए क्या किया गया? देखो आप सबके सामने कि गैस यूज़ करने के लिए बोला गया, सीएनजी पर गाड़ियाँ ला दी गई, तो गवर्नमेंट इसको ठीक कर रही है। इवन गवर्नमेंट ने 1974 में गाइज पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड बनाया था जिसका नाम था सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। ठीक है, क्योंकि पॉल्यूशन एक बहुत बड़ी समस्या है हम लोगों के सामने, इसको ठीक करने के लिए जो ये बोर्ड बना था इसके बहुत सारे काम थे कि भैया एयर क्वालिटी चेक करते रहो, पॉल्यूशन का लेवल हर समय पर चेक करो, लोगों में अवेयरनेस डालो कि भाई इसको किस तरीके से कम कर सकते हैं। और दूसरा, जैसे गवर्नमेंट को कोई पॉलिसी बनानी है उसमें हेल्प करना, टाइमली रेगुलर इंडस्ट्रीज़ को चेक करना कि भाई उनसे कितना पॉल्यूशन फैल रहा है, नहीं फैल रहा, तो ये सारा काम इस पॉल्यूशन बोर्ड का था। यानी कि ओवरऑल एयर क्वालिटी से रिलेटेड जो वर्क होता है वो इस पॉल्यूशन बोर्ड को दिया गया था कि आपका काम है ये सारा। तो हालांकि गवर्नमेंट काफ़ी कोशिश कर रही है इन सारी चीज़ों को ठीक करने की, बट क्योंकि यहाँ का जो पॉपुलेशन लेवल है वो बहुत ज़्यादा है तो एनवायरनमेंट को समय समय पर बहुत नुकसान पहुँचता जा रहा है। सो, ये गाइस बहुत इंपॉर्टेंट चैलेंजेस थे हमारी एनवायरनमेंट के सामने, हमारे एनवायरनमेंट के सामने जो हमारे ही द्वारा दिए गए हैं और in return we are getting, क्या हमें मिल रहा है? नुकसान ही मिल रहा है, क्योंकि हम एनवायरनमेंट को नुकसान देंगे, एनवायरनमेंट हमें नुकसान देगा, तो इन रिटर्न हमें ही नुकसान वो मिलता है क्योंकि हम भी एनवायरनमेंट को नुकसान दे रहे हैं। आपने देखा कोविड के केसेस में जब लोग घरों में बैठे थे तो कितनी एयर क्वालिटी साफ हो गया था, कितना एनवायरनमेंट क्लीन हो गया था, तो हम एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं दे रहे थे, वो हमें नहीं दे रहा था। लेकिन जैसे ही लॉकडाउन वगैरह खुला, दोबारा से वही लाइफ पॉल्यूशन भरी आ गई। तो ये सारी चीज़ें हैं एनवायरनमेंट के सामने। होप सो गाइज आपको समझ आई होंगी। अगर फिर भी कोई डाउट है आपके मन में, इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.